How twin flame love increase okay लोग बोलते हैं कि भाई बड़ा गहरा लव होता है, बड़ा स्ट्रॉन्ग लव होता है ओके हो सकता है ओके जब आप साथ में रहते हो टच करते हो, ज़्यादा एक दूसरे का सहवास आपको मिला है तो डेफिनेटली कॉर्ड जल्दी जॉइंट हो जाती है इमोशनल कॉर्ड जल्दी जॉइंट हो जाती है। बट रियलिटी में दोस्तों जो TWIN FLAME के फेजेस होते हैं कार्मिक नार्सिसिस्ट जितने टाइप के लोग इनकी लाइफ में आते हैं, जिस तरह डिवाइन मैस्कुलिन लोअर वाइब्रेशंस में मतलब नीचे के चक्रों से ज़्यादा एक्टिवेट करते हैं लोअर वाइब्रेशन नहीं कह सकते, नीचे के चक्रों से ज़्यादा ऑपरेट करते हैं डी ऑफ़ स्पिरिचुअल चक्रों से ऑपरेट करती है। और इस बीच में होता क्या है, बहुत unconditional love की स्टेट कह नहीं सकते हो कि ये बहुत लोगों ने फैलाया है कि बाबा इतना unconditional love होता है। कहाँ होता है unconditional love जहाँ आप खुद इतने कैपेबल हो अपने हर रिलेशनशिप में उतना प्यार देने के लिए ओके ये ज़रूरी नहीं कि TWIN FLAME से ही आप उतना unconditional love करोगे। अगर आपके अंदर लव है तो वो हर चीज़ के लिए होगा ओके वो कार्मिक के लिए होगा, वो सोलमेट के लिए होगा, बच्चों के लिए होगा, पेड़ पौधों के लिए होगा, हर किसी के लिए होगा ओके बट ये twin flame connection made by God है तो यहाँ पे गॉड ही सारी चीज़ें फिक्स करता है। क्यों इस जर्नी में जो है Reunion का नहीं होता फास्ट मैं बताती हूँ। जब तक आप unconditional love की स्टेट में नहीं आते हैं, आपका Reunion नहीं होता है। जब तक आप हील्ड नहीं होते हैं, तब तक आपका Reunion बिल्कुल नहीं होता है। हील्ड होना, कुछ फेजेस कुछ चक्रा एक्टिवेट होना, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। ओके और आपको इंस्टेंट हील करने के लिए मेरा Daily inner work इससे बड़ा उपाय मुझे नहीं लगता कोई हो सकता है ओके क्योंकि जितने मेडिटेशंस आज तक मैंने बेचे हैं, उसमें सबसे ज़्यादा ये Daily inner work जो Reunion के बड़ा काम आता है ओके TWIN FLAMES के मतलब घंटों में Reunion कराने के मैजिक इसने कर रखे हैं, लोगों के एग्जाम्पल्स मैंने डाले हुए हैं और कभी भी आपको पश्चाताप नहीं होगा कि 2000 देकर आपने ये मेडिटेशन ख़रीदा है ओके वो एक यूट्यूब वीडियो है लिस्टेड है, जिनको भेजा जाता है वही उसको सुन सकते हैं। और अमेजिंग उसको सुनने के बाद तो आपको इतनी गहरी नींद आएगी, उस दिन आप पूरा सो जाओगे। और वो नींद में इतनी गहराई में हीलिंग करता है कि इंस्टेंट TWIN FLAME के Reunion होते हैं ओके इंस्टेंट आप सोच भी नहीं पाओगे कि सच में ऐसा मैजिक हो सकता है। तो खुद खरीदिए और देख लीजिए मैजिक। टैरो आज मैं सच में टैरो की तारीफ़ करने वाली हूँ ओके दोस्तों? ऐसा मत सोचिए कि मैं Taro card रीडर हूँ इसलिए बोल रही हूँ ओके आप अगर एक एम्पैथ है, आप एक डिवाइन फेमिनिन है, TWIN जर्नी में है, पता है क्या होता है, हमको लगता है कि डिवाइन मैस्कुलाइन मतलब एक दैवी पुरुष जो इंस्टेंट हमसे पूरा सच्चा प्यार दे देगा, हम तो उनकी सोल लेवल पे वाइफ है, वो हमें एक्सेप्ट कर लेगा, हमारे साथ निभाएगा, हमारी पूरी ज़िम्मेदारी निभाएगा। ये ये जर्नी नहीं होती है ओके वो भी इतना इंस्टेंट आपसे से ट्रू लव नहीं करता है ओके एनर्जी बहुत ज़्यादा मिरर करती है। क्या होता है कि डीएफ जो होती है काफ़ी नार्सिसिस्ट की हरकतें बर्दाश्त कर करके अपना हार्ट चक्रा ब्लॉक कर चुकी होती है कि जितना deep day by day day by day उसका हार्ट चक्र हील होता है। डिवाइन मैस्कुलिन की एनर्जी से ही वही ट्रिगर करता है, उसी की एनर्जी से आपका हार्ट चक्र हील हो सकता है। Day by day day by day जितना आपका हार्ट चक्र हील होता है उतना दोनों ट्विंस में unconditional love आता है ओके एकदम से नहीं आता है ओके आपका क्या होता है कि आप Twin नार्सिसिस्ट की इतना ज़्यादा बर्दाश्त कर चुके होते हैं और आपको विश्वास होता है सिर्फ भगवान पे। अब अवेकनिंग हो गई, आपको समझ में आ गया ये तो मेरे डिवाइन मैस्कुलिन है। You are in expectations okay क्योंकि आपके कार्मिक फादर, कार्मिक ब्रदर, कार्मिक मैके वाले, कार्मिक फैमिली, आपको लगता है ये तो मेरा कोई है ही नहीं ओके कार्मिक जो हस्बैंड, पार्टनर, लवर, तो आपको लगता है कि बाप रे ये तो भगवान ने मुझे मेरा कोई अपना दे दिया <laughs> ओके इस चक्कर में आप सोचते हो कि ये तो डिवाइन मैस्कुलाइन है ओके और ये तो ये तो अब तो ये मेरा पार्टनर है, सारी अपेक्षाएँ तो मेरी इससे है, अब तो शादी होनी चाहिए, एक बच्चा भी हो जाना चाहिए ओके अगर कुछ नहीं है अवेलेबल तो तो आप इस एक्सपेक्टेशन में आपको लगता है कि ये तो मेरा है, ये तो मुझे मिलना ही चाहिए, बाकी चीज़ तो मेरी नहीं थी, ये तो मेरी आत्मा का हिस्सा है ना, अब तो मैं कंप्लीट हो जाऊँगी, बाप रे मुझे तो मिल गया जो मेरा है ओके यहाँ पे हो जाता है प्रॉब्लम ओके क्योंकि आप unconditional love में नहीं होते हो ओके आप क्योंकि आपको लगता है कि मैंने इतना लव कर लिया, इतना लव कर लिया और मुझे धोखे ही धोखे मिले, तो समवेयर आप लव करने से भी डरने लगते हो ओके तो इसके लिए हीलिंग्स आर इम्पॉर्टेंट ओके अनकन जब तक आपके अंदर की वो एक्सपेक्टेशंस ख़त्म नहीं होती, what ever life भाड़ में जाए <laughs> what ever अपनी एनर्जी को हाई करो सिर्फ। अगर आप एक Twin Flame हो तो do not plan your life okay आपकी लाइफ का प्लान पूरा भगवान करता है, भगवान को पता है कब आपकी लाइफ में क्या करना है। आपको सिर्फ सरेंडर मोड में रह के अपनी साधनाएँ करते रहने हैं, जो काम आपको बताया जाएगा, जो सोल पर्पसेस आपके सामने आएंगे। लोग बोलते हैं कि मैम सोल पर्पस पे बताइए, मेरा सोल पर्पस क्या है ओके सोल पर्पस कोई एक नहीं रहता दोस्तों। अगर आपके सामने पत्थर आए तो उसको साइड में करना पड़ेगा, रास्ते में कांटे आए तो भी साइड में करना पड़ेगा okay good day by day good काम करना, जो भी सामने आए वही आपका सोल पर्पस है। हाई वाइब्रेशन में रहना सबसे ज़्यादा वो बड़ा सोल पर्पस है और उसके लिए मेरा Daily inner work अमृत है दोस्तों, सीरियसली अमृत है। जिसने वो ख़रीदा है वो दुनिया का सबसे बड़ा लकी इंसान है। जो ट्रू Twin फ्लेम्स होते हैं उन्हीं के ज़्यादा वायरल नहीं होते ओके वायरल ऐसे लोग होते हैं जो आपको झांसा देते हैं Reunion का और मतलब ऐसी ऐसी चीज़ें बताते हैं कि क्या बताएं ओके बट हील नहीं कर सकते आप। आप देखोगे कि वो इन्फॉर्मेशन आपको इतनी करेक्ट दे रहे हैं, बट उनके जब मेडिटेशन आप खरीदोगे आप लो में जाओगे, बहुत लोगों के सुसाइडल थॉट्स आए, पॉपुलर चैनल वाले के बोलती हूँ, ओके। क्यों? क्योंकि ये वैम्पायर्स है, ओके। ये ऐसे कुछ करते हैं कि ट्विन्स, रियल ट्विन्स के चैनल ग्रो नहीं करते, इनके चैनल ग्रो कर जाते हैं। आजकल आपने इल्यूमिनाटी सुना होगा, ओके, अपनी आत्मा को दे देना और सक्सेस पा लेना। तो जितना बड़ा ये सक्सेस कुछ भी ऐसी एड़ी टेढ़ी चीज़ें करके पाते हैं दोस्तों, वे उतने ही गड्ढे में जाते हैं, ओके। सक्सेस को कभी भी एक दिन में मैनिफेस्ट मत कीजिए। सक्सेस एक बहुत लॉन्ग जर्नी है। जरा बीच में गैप आ गया था, भूल गए क्या बोल रहे थे, ओके दोस्तों। हीलिंग से ही आपका Reunion हो सकता है। हील्ड इंसान वो जो है जो दूसरों से एक्सपेक्टेशन ना करे, ओके। हील्ड आप तब होंगे जब आपके मनी ब्लॉकेजेस हील होंगे, आप जब उसके ऊपर वर्क करोगे, एंड डेफिनेटली आपको Twin जर्नी में सक्सेस मिलता है, ओके। आपको गाइडेंस मिलता है, सक्सेस मिलता है, सब कुछ मिलता है। आप डिवाइन मैस्कुलाइन से अगर एक्सपेक्टेशंस करोगे किसी भी लेवल पे, ओके, तो ये Reunion को डिले करता है, ओके। और हीलिंग के लिए माय इनर वर्क इज़ सबसे बेस्ट। मैं अपने मुंह से अब तारीफ़ कर सकती हूँ क्योंकि बहुत लोगों ने भी कर डाली है, ओके। Reunion अगर आप चाहते हो तो मेरा Daily inner work ख़रीदो, वो हील करेगा, आपका Reunion करेगा। इस जर्नी में इंस्टेंट unconditional love नहीं होता है, ओके, क्योंकि आप हील्ड नहीं होते हो। डेफिनेटली आपका हार्ट चक्र डिवाइन मैस्कुलिन एक्टिवेट कर देता है, लेकिन उसकी डीपनेस जो है वो धीरे धीरे ही होती है। और जब वो लेवल आ जाता है, टैरो इसमें बहुत मदद करता है, टैरो एनर्जी लेवल डिटेक्ट करता है, ओके। जिसको जितना बुखार है ना उतना वो जो है दिखाता है, जैसे टेम्परेचर जो क्या बोलते हैं उसको, ओके, वो जैसे टैरो है, ओके, क्या टेम्परेचर क्या चल रहा है आपका डीएम का, वो बताता है कि डीएम अगर वैंड की एनर्जी में है तो सेक्स की एनर्जी में है, ओके, कप्स की एनर्जी में है। जब तक वो कप्स और पेंटाकल्स की एनर्जी में नहीं आता है, ये इंसान unconditional love में नहीं आ सकता है। देखो, आप देखोगे तो टैरो ज़रूर सीखिए। डबल टू डबल टू मैंने टैरो की फ़ीस रखी है, तो आप बहुत सस्ते में मुझसे टैरो सीख सकते हैं। तो ज़रूर आइए, Taro reading भी करवाइए। 600 में छोटी रीडिंग है, जिसमें आप अपने, बहुत ज़रूरी है अपने पार्टनर की एनर्जी जानना कि सच में वो किस एनर्जी में है। आपको लगेगा कि फ़ीस है, आपके पैसे कहाँ नहीं जाते दोस्तों, महंगाई इतनी ज़्यादा है, 600 रुपये की कोई कीमत नहीं है इस ज़माने में, ओके। बट लव रिलेशनशिप में पूरी दुनिया आप लगा रहे हो, आपको उसकी एनर्जी पता होना बहुत आवश्यक है कि वो क्या सोचता है आपके बारे में। बीच बीच में ज़रूर रीडिंग करवानी चाहिए।
एक बड़ी रीडिंग ज़रूर लेनी चाहिए बारह सौ वाली, बाद में बीच बीच में छोटी छोटी रीडिंग करते रहना चाहिए। अगर आप ये अफोर्ड नहीं करते तो खुद टैरो सीखना चाहिए, ओके? बहुत बड़ी बात नहीं, और कौन से कार्ड्स आते हैं वो ज़रूर देखना चाहिए, नोटिस करना चाहिए, उस कार्ड्स के मीनिंग समझना चाहिए। बहुत मुश्किल ऐसा टैरो तो नहीं है दोस्तों, बहुत आसान है, आप भी सीख सकते हो, कर सकते हो। तो उसको ज़रूर सीखिए कि आपके डिवाइन मैस्कुलिन की लेवल क्या है, एनर्जी लेवल क्या है, ओके? क्या सोचते हो आप? देखोगे कि जिस दिन आप उनका वाइब्रेशन लेवल का बहुत ज़्यादा प्यार फील करोगे, कप्स के कार्ड आना स्टार्ट हो जाएंगे, ओके? ये इंसान तभी आपका कहला सकते हो आपकी जब कप्स के कार्ड आना चाहिए, किंग ऑफ कप्स आना चाहिए, किंग ऑफ पेंटेकल आना चाहिए, तब ये आपको थोड़ा बहुत कमिटमेंट दे सकते हैं या ट्रू लव दे सकते हैं। जो इंसान सिर्फ बैंड की एनर्जी में हो, अब तक वो डिवाइन मैस्कुलिन नहीं बना है, कहीं ना कहीं आपको मिरर कर रही है रीडिंग, ओके, कि आपके अंदर वो unconditional love नहीं आया, आपके अंदर एक्सपेक्टेशंस है कि अब ये मेरे जीवन का आधार <laughs> बनेगा और मुझे जो है आगे पहुंचाएगा, और ये सोचता है कि ये मेरा सेक्सुअल आधार बनेगा, ओके। दोनों दोनों की जो नीड्स है, ओके, आपका जो है अर्थ एलिमेंट जो कमज़ोर है, रूट चक्र कमज़ोर है, तो आप वो चीज़ें चाहते हो कि मुझे एक स्टेबल मैरिज चाहिए, स्टेबल मुझे कोई रिक्वायरमेंट है मेरी कि मेरे पीछे भी कोई खड़ा हो, ओके, वो आपकी रिक्वायरमेंट है। एडवांस मैस्कुलिन के रहते हैं कि वो तो रूट चक्र से ही ऑपरेट करते हैं, ओके, सेक्रल चक्र से, उनकी वो डिमांड है कि वो सेक्सुअल एनर्जी आप उनको प्रोवाइड करें, ओके। तो एक तरफ दूसरे की तरफ जब एक्सपेक्टेशंस होती है तो Reunion नहीं होता है। जब एक्सपेक्टेशन सारी खलास होने लगती है, आपके अंदर वो हील्ड क्वालिटीज़ आने लगती है कि अब आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि डिवाइन मैस्कुलिन आए जाए भाड़ में जाए, <laughs> ओके, नहीं ऐसा नहीं भाड़ में जाए, ओके। तो ये कनेक्शन बहुत ही स्वीट साबित होता है Reunion के बाद। तो Reunion के बाद आप एक नहीं मतलब एक हो जाते हो, ओके, चाहे आप थ्री डी में बात करो या ना करो, वो रात को अपनी वाइफ के साथ भी सोए तो आप महसूस करोगे कि वो सिर्फ आपका है, आपको फील करता है, आपको महसूस करता है, आपके लिए ही प्यार है, ओके। जितना उसका कर्मा थर्ड पार्टी के साथ लिखा है, चाहे वो लस्टफुल हो या जो, उसको वो कंप्लीट करना पड़ता है। You can just pray. I think मुझे लगता है कि Reunion के बाद वाइब्रेशन भी बहुत हाई होती है, इंट्यूशन भी बहुत हाई होता है। आजकल मुझे ऑटोमेटिक एक इंट्यूशन आने लगी है। जैसे मैं अपनी डीएम की वाइफ को बोल रही हूँ कि इसका जो भी पास्ट लाइफ कर्मा है या पास्ट लाइफ में इसने तुम्हारे साथ जो भी अच्छा किया, बुरा किया या मैंने किया हो, तो हम जो है दिल से तुम्हारी माफ़ी मांगते हैं, उसके सोल लेवल पे, ओके। ऊपर से माफ़ी मांगने से कोई फ़ायदा नहीं है, वो झगड़ झगड़ के मुंह फाड़ देगी आपका, ओके। <laughs> तो सोल लेवल पर उसकी माफ़ी मांगी कि हमने गलती से कुछ भी किसी जन्म में तुम्हारा कुछ बिगाड़ा हो, कुछ किया हो, तो हम उस चीज़ के लिए दिल से तुम्हारी माफ़ी मांगते हैं और तुम जो हो मेरे डीएम को रिलीज़ कर दो, ओके, क्योंकि वो मेरी आत्मा है। और दुनिया के हर चीज़ तुम ले सकती हो, बट आत्मा कोई कैसे दे दे, ओके? क्योंकि वो उसकी एनर्जी अगर वो थर्ड पार्टी को जाती है तो कहीं ना कहीं आपकी आत्मा कट रही है, ओके? और कटी हुई आत्मा से आपको दुख, पेन, तकलीफ, दर्द यही मिलने वाला है। तो जब तक आपकी कंप्लीट आत्मा, complete soul, complete vibration, complete attention आपको नहीं मिलता, you feel incomplete in vibration level also. तो मुझे लगता है कि ये फंडा अच्छा है। ईश्वर से भी आप प्रे कीजिए कि भाई इसका जो भी कर्मा है वो कट जाए, ओके? लोग बहुत तरसते हैं सेक्सुअल मीटिंग्स के लिए, ओके? बट रियलिटी में आपको आई थिंक वो तरसने की ज़रूरत नहीं है, ओके? Reunion के बाद आप बिना मिले ही एक दूसरे की सेक्सुअल फीलिंग महसूस करने लगते हो, टच महसूस करने लगते हो। इवन रियल में जितने मिले नहीं हो उससे ज़्यादा आप दूर रह के भी वो कंप्लीशन महसूस कर सकते हो, ओके? कार्मिक के साथ आप हज़ार रातें भी सो लो तब भी आपको वो सेटिस्फेक्शन नहीं मिलेगा जो आपको आपके Twin के साथ बिना छुए, बिना बात किए, बिना बोले मिल सकता है। ऐसा सेटिस्फेक्शन कोई और आपको दे नहीं सकता, ओके? तो आपके लिए इम्पोर्टेंट होता है कि ये ज़रूरी नहीं कि उसके साथ टाइम स्पेंड करना, मैरिज करना, ये करना, बट ये एक Reunion के बाद एक बहुत ज़रूरी डेली डोज बन जाता है आपका कि मेरा डीएम जो है उसके लिए भी वो डेली डोज बन जाता है, ओके? जैसे वो मुझे वो फिल्म याद आती है नगीना फिल्म की, कि नागिन को जो है चौबीस घंटे में एक बार अपने असली रूप में आना ही पड़ता है, ओके? तो वो सांस से छिप जाती है और एक कमरे में जाके नागिन बन जाती है और उसकी नाग सास जो है उसको खिड़की से छुप छुप के देखती रहती है और वो चौंक जाती है, हाय राम मेरी बहू तो नागिन बन गई। उस तरह का ये Twin Flame का Reunion के बाद कहिए या जब इनके सोल मर्ज हो जाती है, ओके? उसके बाद इनका ये है कि इनको एक दूसरे के साथ इमेजिनेशन में ही सही टाइम स्पेंड करना ही पड़ता है और वही काफ़ी है। मैं मैं सच बोल रही हूँ कि वही काफ़ी है। आपका बिल्कुल भी उनसे मिलना इम्पोर्टेंट नहीं है। आप कंप्लीट हो जाते हो जब आपका सोल मर्ज हो जाता है उनके साथ, तो आप कंप्लीट हो जाते हो। और इसमें अगर कोई सहायता कर सकता है तो मेडिटेशन ही कर सकता है। मेरा Daily inner work meditation वो इंस्टेंट Reunion आपका करा सकता है। तो फ़र्क नहीं पड़ता Reunion में आप एक दूसरे के साथ हो या नहीं हो, इतनी खूबसूरत ऊर्जा, लव वाइब्रेशन, आपको वो यूनियन का एहसास अपने अंदर होने लगता है, ओके? आप अपने पार्टनर को कंटिन्यूस अपने साथ महसूस करते हो, रोमांटिकली भी, हर चीज़ के लिए भी। Then उसके बाद भी Reunion की कुछ स्टेजेस होती है, ओके? पहले तो सोल मर्जिंग होता है जहाँ पे इस तरह से आप एक दूसरे को फील करते हो, एक दूसरे के टच फील करते हो, एक दूसरे की लव वाइब्रेशन फील करते हो, सेक्सुअल एनर्जी फील करते हो। उसके बाद जब एक मोड़ आ जाता है कि आप बहुत मर्ज हो चुके हो कि अब आपका जो है उसका आपके बिना जीना मुश्किल है, मतलब सोल मर्ज किए बिना, ओके, सोल लेवल पर ही ये कनेक्ट करते हैं, चाहे ये थ्री डी में कनेक्ट करे या ना करे। और दोनों का जब एक दूसरे के सिवा मुश्किल हो जाता है एनर्जी मर्ज किए बिना, तब जाके शायद थ्री डी में भी इनका यूनियन हो सकता है। इस तरह से दो लेवल पर यूनियन होते हैं। सबसे पहले तो सोल मर्ज होती है, उसके बाद आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि जिस समय दोनों ऐसे एक हो जाते हैं सोल लेवल पे, अब वो थ्री डी में भी शायद मिल सकते हैं। ये सोल मर्जिंग एक्सपीरियंस के लिए मेरा जो Daily inner work meditation, ये रामबाण उपाय है, ओके, जिसने आप अगर सिर्फ सुन रहे हो और ख़रीद नहीं रहे हो, लॉस इज़ योर्स, ओके, आपका लॉस है। ये इतना हील्ड कर देता है आपको कि आपके अंदर वो जगह बन जाती है कि आप अपने डीएम को अपने अंदर मर्ज कर सको सोल के अंदर। इतनी पावर आपके सोल के अंदर आ जाती है, आपका डीएम इंस्टेंट आपकी तरफ अट्रैक्ट होता है। इवन मैं कहती हूँ कि इस मेडिटेशन को लगाओ, ट्राई करो दो चार दिन, आप देखोगे कि यहाँ आप लगा रहे हो उधर उसका कॉल आ रहा है। मतलब इतनी गहराई में ये ले जाता है, जिस दिन आप सुनोगे उस दिन तो पूरा सो ही जाओगे आप। ओके, इसलिए मैंने माँ काली कवच और भैरव कवच भी बनाए हैं, आधे आधे घंटे के हैं, क्योंकि जिस दिन आपको इतना टाइम नहीं है कि आप वो बड़ा वाला मेडिटेशन एक घंटे का है जिसमें सो ही जाते हो आप, तो उस टाइम पे आप भैरव कवच और माँ काली कवच सुन सकते हो, जो आपकी डेली की नीड की एनर्जी को कंप्लीट करता है। दोस्तों संडे को हमेशा, अभी संडे को जो है पास्ट लाइफ रिग्रेशंस होने वाले हैं, तो ज़रूर अटेंड कीजिए। अब की बार जो है पेन रिलीफ पे होगा, नेक्स्ट टाइम पे जो है सोल पर्पस पे होगा, उसके बाद जो है फ्यूचर लाइफ प्रोग्रेशंस पे होगा। अगर आपको हॉरोस्कोप रीडिंग करानी है, टैरो रीडिंग करवानी है, टैरो सीखना है, ओके, आकाशिक रिकॉर्ड सीखना है या रिकॉर्ड देख चेक करने हैं, तो ज़रूर कांटेक्ट कीजिए। I am a Reiki grand master, मैं रेकी, Kundalini Reiki और Crystal reiki भी सिखाती हूँ। Crystal प्रोग्राम करके भी आप यूज़ करते हैं। अगर आपके पास टाइम नहीं है रेकी लेने देने के लिए, तो आप जो है प्रोग्राम किए हुए Crystal यूज़ कर सकते हैं। Crystal तभी मदद करते हैं जब उनको प्रोग्राम किया जाता है, तो ज़रूर प्रोग्राम Crystal ख़रीदिए, Crystal ब्रेसलेट प्रोग्राम करके हमसे ज़रूर ख़रीदिएगा। दोस्तों दिल से रिक्वेस्ट है कि अपनी जर्नी को डिले मत कीजिए, मेरा Daily inner work ख़रीदिए और जंप लीजिए, ओके, उड़ान लीजिए रॉकेट की तरह, Reunion की तरफ, okay. Thank you so much.